साथियों नमस्कार, मैं हूं rambabu Patel telsir. पिछले वीडियो में आपने राइट हैंड से यानी दाहिने हाथ से आपने हारमोनियम पर सी स्केल यानी सफेद पट्टी जो कि हारमोनियम का पहला पिच है उससे आपने दाहिने हाथ से प्रैक्टिस देखी थी। आज हम बाएं हाथ से प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से सबसे पहले जो जरूरी बात है, आप इस वीडियो पर एक लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और कमेंट के माध्यम से आपके मन में जो भी विचार उठ रहे हैं वो पूछिए। तो साथियों, पिछले वीडियो में आपने दाहिने हाथ से हारमोनियम पर प्रैक्टिस देखी थी, जिसमें मैंने अंगूठे को एक नंबर कहा था, ये दो, ये तीन, ये चार और ये पांच। ये फिंगरिंग आप देख चुके हैं, क्योंकि हारमोनियम की शुरुआत पहले सफेद से होती है, इसको हम पहला सफेद कहते हैं। ये दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां सफेद और यही पहला सफेद फिर रिपीट हो जाता है। तो इसमें फिंगरिंग आपने देखी थी, एक नंबर को हमने अंगूठा कहा तो एक, दो, तीन और फिर से हम एक, दो, तीन, चार और एक पर अंगूठा आ जाएगा। एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, चार, एक। आपने देखा था कि पहले सफेद पर मैंने अंगूठा रखा था, दूसरी उंगली दूसरे सफेद पर, तीसरी उंगली तीसरे सफेद पर और पुनः चौथे सफेद पर अंगूठा आ गया था। एक, दो, तीन, चार और अंगूठा पुनः पहले सफेद पर आ गया था। एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, चार, एक। जो उंगलियां हमने आते समय प्रयोग की थी वही हमने लौटते समय प्रयोग करेंगे। एक, चार, तीन, दो, एक, तीन, दो, एक, चार, तीन, दो, एक, तीन, दो, एक, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, चार, एक। अवरोह एक, चार, तीन, दो, एक, तीन, दो, एक, चार, तीन, दो, एक, तीन, दो, एक। सा रे ग म प ध नी सा, रे ग म प ध नी सा, सा नी ध प म ग रे सा, नी ध प म ग रे सा। अब हम सीखने वाले हैं बाएं हाथ से प्रैक्टिस यानी लेफ्ट हैंड से। इसको हमने पांच कहा है, छोटी उंगली हमारी पांच नंबर है, पांच, चार, तीन, दो और एक नंबर का हमारा अंगूठा है। हमने पहले राइट हैंड से यानी दाहिने हाथ से प्रैक्टिस की थी, तब अंगूठे से शुरुआत की थी, एक, दो, तीन, चार। लेकिन इसमें हम शुरुआत करेंगे छोटी उंगली से यानी पांच नंबर से, उससे उल्टी प्रैक्टिस रहेगी। पहले सफेद से ही मैं बता रहा हूं आपको, जिसको हम सी स्केल कहते हैं, सी पिच कहते हैं। पांच, चार, तीन, पुनः यहां शुरुआत करेंगे, पांच, चार, तीन, दो और पुनः पांचवें नंबर की उंगली हम यहां पर लगा देंगे। पांच, चार, तीन, पांच चार तीन दो पांच। प्रैक्टिस करते समय आपको ध्यान देना है कि हाथ को इस तरीके से, जैसे हम हाथ में गेंद पकड़ते हैं, इस तरीके से बना के रखना है और बार बार प्रैक्टिस करना है। शुरुआत में आपको तकलीफ होगी, उंगलियों में अकड़न आएगी, जकड़न आएगी, हाथ दर्द करेगा, लेकिन बार बार लगातार आप सैकड़ों बार प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपकी उंगलियां फ्री हो जाएंगी और दूसरे पिचों में भी बहुत तेज गति से चलेंगी। इसलिए आप बिल्कुल भी आलस्य ना करें, अच्छे से प्रैक्टिस करें। पांच चार तीन, पांच चार तीन दो, पांच चार तीन, पांच चार तीन दो और ये पांच। स्वरों में ऊपर की ओर चढ़ना, इसको हम कहते हैं आरोह। आवाज हमारी ऊंची होते चली जाती है। और स्वरों में नीचे की ओर उतरने को हम कहते हैं अवरोह। अब हम इसका करेंगे अवरोह, यानी हमारी आवाज ऊंची आवाज से नीची आवाज होते चली जाएगी। पहले हमारी आवाज क्रमशः ऊंची होते जा रही थी, अब ऊंची हो चुकी है, अब ऊंची से नीची आवाज होते जाएगी। एक जरूरी बात, अगर हमको केवल यहीं तक आना है, आरोह यहां तक करना है और यहीं से वापस लौटना है, तो हम अंगूठा यहां पर रख सकते हैं क्योंकि हमको आगे जाना नहीं है। पांच चार तीन, पांच चार तीन दो एक, एक पर हम अंगूठा रख सकते हैं। लेकिन आगे अगर हमको बढ़ना होगा तो हम जिस एक की जगह पांच यानी छोटी उंगली को यहां पर रखेंगे। जैसे नहीं बढ़ना है तो पांच चार तीन, पांच चार तीन दो एक। कि हमको आगे बढ़ते हुए जाना है, हम दो या तीन सप्तकों में प्रैक्टिस कर रहे हैं, इसलिए हम इस तरीके से आगे बढ़ते हैं। सा रे ग मा प ध नी सा, रे ग मा प ध नी सा। अब हम इसका करेंगे अवरोह। आप आरोह करें या अवरोह करें, बहुत धीमे धीमे प्रैक्टिस करिए। जब आपकी धीमे धीमे प्रैक्टिस हो जाएगी, उंगलियां आपकी फ्री हो जाएंगी, बहुत तेज चलने लगेंगी। पांच दो तीन चार पांच, तीन चार पांच, दो तीन चार पांच, तीन चार पांच। पहले आप उंगलियों के क्रम को रट लीजिए। शुरुआत में सभी को उंगली चलन में दिक्कत आती है, लेकिन बार बार प्रैक्टिस से यह सब कुछ आसान हो जाता है। सा रे गा मा प ध नी सा, रे गा मा प ध नी सा। अवरोह सा नी धा पा मा गा रे सा नी धा पा मा गा रे सा। आप धीमे धीमे प्रैक्टिस करिए, धीमे धीमे जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी उंगलियां फ्री हो जाएंगी। शुरुआत में बहुत दिक्कत जाएगी, लेकिन आप उसकी चिंता ना करें। शुरुआत में आपको saregama पाधा नीसा यानी आरोह करने में ही दिक्कत जाएगी, लेकिन बार बार प्रैक्टिस करने से saregama पाधा नीसा, आप पहले बोल बोल के प्रैक्टिस करें saregama पाधा नीसा, क्योंकि अवरोह आपको थोड़ा दिक्कत करेगा तो अवरोह की प्रैक्टिस भी पहले बोल बोल के करें। सा नी धा पा मा गा रे सा, सा रे गा मा पा धा नी सा, रे गा मा पा धा नी सा। अवरोह सा नी धा पा मा गा रे सा, नी धा पा मा गा रे सा। बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो उंगलियां बहुत आसानी से चलने लगेंगी। आज के वीडियो में हमने लेफ्ट हैंड से प्रैक्टिस देखी। इसके पहले जो वीडियो आया था उसमें हमने राइट हैंड की प्रैक्टिस देखी थी। लेफ्ट हैंड और राइट हैंड दोनों की प्रैक्टिस के लिए हम कीबोर्ड पर तीसरा लेसन देंगे, जिसमें आप लेफ्ट हैंड और राइट हैंड दोनों ही हाथों का प्रयोग कीबोर्ड पर करेंगे। इससे आप पियानो की प्रैक्टिस भी आपकी होगी, कीबोर्ड की प्रैक्टिस होगी। और जो लोग केवल दाहिने हाथ से ही हारमोनियम बजाना चाहते हैं वो भी इस वीडियो को देखें कि कहीं कुछ कमी रह गई होगी तो यहां दूर हो जाएगी। और जो बाएं हाथ से हारमोनियम बजाते हैं वो भी इसको देखें। तो लेफ्ट हैंड राइट हैंड दोनों की प्रैक्टिस एक साथ कीबोर्ड पर तीसरे नंबर के वीडियो में आने वाली है। इस वीडियो को देखने के लिए आप लिंक पर क्लिक करें और इस वीडियो को देखें।